गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा सब्जेक्ट हिंदी है। इसमें हम चैप्टर नंबर नाइन असहाय की सहायता पढ़ेंगे। एक शहर में मिहिर नाम का लड़का रहता था। वह बहुत दयालु था। वह प्रतिदिन स्कूल जाता था। एक दिन उसने स्कूल जाते समय एक वृद्ध व्यक्ति को देखा। वृद्ध मतलब बूढ़े व्यक्ति को देखा, जो सड़क पार करने का प्रयत्न कर रहा था। ठीक है? मतलब मिहिर क्या कर रहा था? स्कूल जा रहा था। तो उसने देखा कि रोड पे एक वृद्ध व्यक्ति है जो सड़क सड़क को पार करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कर नहीं पा रहा था। सड़क पर चारों ओर से वाहन बड़ी तेज़ी से आ जा रहे थे। वह आने जाने वालों से मदद मांग रहा था। कौन मांग रहा था? वो जो बुज़ुर्ग व्यक्ति था वो मांग रहा था, लेकिन सबको अपनी अपनी जल्दी मची हुई थी। उस व्यक्ति पर कोई ध्यान नहीं दे रहा था। ठीक है? मिहिर उस वृद्ध व्यक्ति के पास पहुँचा और उसका हाथ पकड़कर बोला, आओ बाबा जी, मैं आपको सड़क पार करा देता हूँ। ठीक है, वृद्ध व्यक्ति ये सुनकर अति प्रसन्न हुआ, यानी कि खुश हुआ। उसने कहा, बेटा, तुम बहुत अच्छे हो, मैं बहुत देर से लोगों से मदद मांग रहा था, पर किसी ने भी मेरी बात नहीं सुनी। तुम मुझे उस पार पहुँचा दो। ठीक है, यानी कि दूसरी तरफ़ पहुँचा दो, भगवान तुम्हारा भला करेगा। मिहिर ने उस वृद्ध व्यक्ति को गाड़ियों से बचाते हुए सड़क पार करा दी। सड़क पार करने, करके वृद्ध व्यक्ति ने बहुत वृद्ध व्यक्ति क्या हुआ? बहुत खुश हुआ। मिहिर के सिर पर हाथ रखकर वृद्ध व्यक्ति ने आशीर्वाद दिया, बेटा, भगवान तुम्हें सदा खुश रखे, तुम्हारी लंबी आयु हो। ठीक है, ये उसने आशीर्वाद दिया। मिहिर जब स्कूल पहुँचा तो उसे देर हो चुकी थी। क्यों देर हो गई थी? क्योंकि वो वृद्ध व्यक्ति की मदद करने लग गया था। अध्यापक ने मिहिर से देर आने का कारण पूछा। मिहिर ने देर से आने का सही कारण अध्यापक को बताया। अध्यापक उसका उत्तर सुनकर बहुत खुश हुआ और अन्य बच्चों से भी क्या कहा उसने कि आपको भी मिहिर की तरह असहायों की तरह और दीन लोगों की मदद करनी चाहिए, ठीक है? यानी कि जो जो अपने आप रोड क्रॉस नहीं कर सके, जो अपने आप काम नहीं कर सके, चाहे वो कोई सा भी काम हो, हमें हमेशा बड़ों की मदद करनी चाहिए। जो काम करने में असक्षम होते हैं, उनकी हमें हमेशा मदद करनी चाहिए, ठीक है? तो ये स्टोरी हमारी यहीं कंप्लीट हो गई। अब इसकी Worksheet है, जो आपको नोटबुक में नोट डाउन करनी है। पहले शब्दार्थ है, शब्दार्थ में वृद्ध मतलब बूढ़ा व्यक्ति, आदमी, मदद मतलब सहायता, असहाय जिसका कोई सहारा नहीं होता, प्रयत्न, कोशिश, प्रसन्न, खुश, आशीर्वाद, आशीष। अब है दयालु लड़की का क्या नाम था? तो आपको क्या लिखना है? दयालु लड़के का नाम मिहिर था। वृद्ध व्यक्ति क्या करना चाहता था? सड़क पार करना चाहता था। वृद्ध व्यक्ति ने सड़क पार कैसे की? वृद्ध व्यक्ति ने मिहिर की सहायता से सड़क पार की। वृद्ध व्यक्ति ने मिहिर को क्या आशीर्वाद दिया?
भगवान तुम्हारा भला करे। देर से आने का कारण जानकर अध्यापक जी ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि आप, देर से आने का कारण जानकर अध्यापक जी ने अन्य बच्चों से कहा कि आपको भी मिहिर की तरह असहायों तथा दीन लोगों की सहायता करनी चाहिए। अब है सही उत्तर पर राइट का निशान लगाइए। मीर कैसा लड़का था? दयालु, शरारती या घमंडी? दयालु। वह व्यक्ति लोगों से क्या लेना चाहता था? भीख, मदद या भोजन? मदद। वृद्ध व्यक्ति की सहायता किसने की? मिहिर ने, अध्यापक ने या राहगीर ने? मिहिर ने। सही वाक्य पर राइट तथा गलत पर राइट क्रॉस का निशान लगाइए। मीर एक गाँव में रहता था, रॉन्ग। वो शहर में रहता था। मीर से वृद्ध व्यक्ति ने कुछ पैसे लिए? नहीं, उसने सड़क पार करने के लिए कहा था तो ये रॉन्ग सेंटेंस है। मीर से वृद्ध व्यक्ति वृद्ध व्यक्ति ने मीर को आशीर्वाद दिया? यस तो यहाँ पे राइट आएगा। अध्यापक मीर का उत्तर सुनकर बहुत खुश हुए? यस तो यहाँ पे राइट का आंसर आएगा। अब है दिए गए शब्दों में अशुद्ध शब्द पर गोला बनाइए। तो ये वृद्ध है और ये वृद्ध, दो तरीके से लिखा हुआ है, सही पे मैंने गोला लगा रखा है। इसी तरीके से आशीर्वाद और आशीर्वाद तो इनमें से दोनों में से कौन सा सही है आशीर्वाद? ये वाला। व्यक्ति और व्यक्ति तो दोनों में से व्यक्ति हम किस तरीके से लिखते हैं? इस तरीके से। असहाय और असहाय तो इसमें हम असहाय ऐसे लिखते हैं। निम्नलिखित शब्दों के एक एक पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो आपको इनके एक एक पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। वृद्ध मतलब क्या होता है? बूढ़ा। तो यहाँ पे बूढ़ा वृद्ध का पर्यायवाची है। भगवान और ईश्वर को भी हम भगवान बोलते हैं। सड़क मतलब राह, स्कूल और विद्यालय, बेटा, सुपुत्र, अध्यापक, शिक्षक। ठीक है तो ये इनके पर्यायवाची हो गए, यानी कि इनको एक और स्कूल को हम विद्यालय भी बोल सकते हैं, अध्यापक को शिक्षक भी बोलते हैं। ठीक है तो आपको ये शाम तक मुझे Worksheet कंप्लीट करके सेंड करनी है। Okay, thank you.